नमस्कार दोस्तों, मैं कार्तिक आर्या आपके लिए लेके आया हूँ partnership, जिसे हम साझेदारी भी बोलते हैं। ठीक है, partnership आपको जीवन में आपको हर पॉइंट पे कहीं ना कहीं आपने करी भी होगी और आप आने वाले दिनों में आप कहीं ना कहीं कर भी रहे होंगे साझेदारी। तो साझेदारी को बोलते हैं partnership. तो partnership का जो कंसेप्ट है ये एक बहुत अच्छा कंसेप्ट है आपकी प्रैक्टिकल लाइफ के लिए भी और आपके SSC पॉइंट ऑफ व्यू से भी। जैसा कि आप खुद भी देख पा रहे होंगे कि SSC आजकल आपसे partnership के क्वेश्चन ठीक-ठाक अमाउंट में हर शिफ्ट में पूछ रही है। तो हमने इस चीज को ध्यान में रखते हुए आपके लिए लगभग सभी तरीके के कॉन्सेप्ट्स जो भी SSC पूछ रहा है लेटेस्ट एग्जाम्स में, उनके लिए आपके लिए एक सेशन लेके आए हैं आपके लिए, ठीक है, जिसे हम partnership कहते हैं। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि दो लोगों के बीच की अंडरस्टैंडिंग को अगर किसी बिजनेस में, किसी रिलेशनशिप में या किसी भी मल्टीपल चीजों में partnership बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये दो लोगों के बीच में व्यापार में ज्यादातर आपसे जो क्वेश्चन आएंगे SSC में वो आपसे व्यापार से रिलेटेड पूछ रहा होगा। ठीक है, तो इस सेशन में हम आपके साथ पूरी partnership डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलते हैं आगे। अब partnership के ऊपर पहला क्वेश्चन आपके सामने है। ठीक है, तो आप इस क्वेश्चन को पढ़िए, ये क्या कह रहा है कि P starts a business with rupees fourteen thousand rupees. P ने कोई व्यापार चौदह हजार रुपए के साथ स्टार्ट किया। आठ महीने बाद Q ने P को ज्वाइन किया बिजनेस में, कितने के साथ? आठ हजार के साथ। ठीक है, तो तीन साल बाद what will be the ratio of profit of P and Q। ठीक है, आप समझ रहे हो ना किस तरीके से आपसे क्वेश्चन SSC पूछता है। ठीक है, तो हम इसको कैसे लिखेंगे कि P ने कोई व्यापार चौदह हजार रुपए के साथ स्टार्ट किया, ठीक है, और Q ने उसमें आठ हजार रुपए मिलाए आकर, कब? आठ महीने बाद। ठीक है, तो जब ये तीन साल की बात कर रहा है तो आप तीन साल में ये देखिए कि महीने कितने होते हैं, तो आप कहेंगे कि छत्तीस महीने होते हैं। ठीक है, तो जो पीक ने जब बिजनेस स्टार्ट करा होगा तो वो तो शुरुआत से ही उसमें है, पर जो Q है वो उसमें आठ महीने बाद आया है। तो Q ने कितने टाइम के लिए अपना पैसा रखा यहां पर? अट्ठाईस महीने के लिए खाली। ठीक है, तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे आगे फर्दर, तो ये तीन जीरो यहाँ से कट हो जाएंगे, ठीक है, और जब आप इसे फोर से करेंगे तो ये टू टाइम्स, ये नाइन टाइम्स, ठीक है, इसको टू से करेंगे तो ये टू, ये सेवन, ठीक है, और कुछ जा रहा है, हाँ सेवन से कर सकते हैं, ये सेवन और ये फोर, तो ये आ जाएगा आपका नाइन इस टू फोर, ठीक है, कहाँ है आपका नाइन इस टू फोर, ये रहा, ठीक है, क्लियर है। तो ये SSC इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछता रहता है काफी फ्रिक्वेंटली, ठीक है, तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन की एक अच्छी प्रैक्टिस करने की जरूरत है, ठीक है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपसे बताना चाहूंगा कि आप हमारे चैनल Exam One पर आपको ऐसे ढेरों लेक्चर्स मिल जाएंगे जो आपकी छोटी-छोटी जो आपको प्रॉब्लम्स आती हैं आपको तैयारी के दौरान, तो आप उनको सॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। हम रोज आपके लिए लाइव सेशंस भी लेके आते हैं, ठीक है, तो आप हमारे चैनल पे आपको कोई ना कोई लाइव वीडियो जरूर देखने को किसी भी वक्त मिल जाएगी, ठीक है। तो इसके लिए आप हमारे चैनल Exam One को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। तो इसमें आप एक partnership और भी कर सकते हैं, वो क्या कि आप अपने दोस्तों को भी रिकमेंड करें, ठीक है। अगर आप और आपका दोस्त दोनों सेलेक्ट होंगे किसी एग्जाम में तो आप लोगों की भी एक अच्छी partnership रहेगी डिपार्टमेंट में जाके, ठीक है। चलो दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। वो क्या कह रहा है, P and Q invested some money in a business in the ratio four is to seven. तो कोई P और Q है, ठीक है, उन्होंने किसी बिजनेस में चार रेशो सात में पैसा लगाया, ठीक है, पर छह महीने बाद P withdraws his capital, ठीक है, तो P ने कितने महीने तक रखा अपना पैसा, केवल छह महीने तक, ठीक है, और they receives a profit of, इसको मिला चार, ठीक है, इसको मिला चार और इसको कितना मिला आपका इक्कीस, ठीक है। तो वो पूछ रहा है आपसे, तो ये बताओ कि Q ने कितने टाइम के लिए इन्वेस्ट करा, तो ये आपने मान लिया X, ठीक है। तो जब आप इसको देखेंगे, तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, ये आएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है, अपॉन सेवन एक्स बराबर फोर अपॉन ट्वेंटी वन, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा, ठीक है। जब आप इसे कैंसिल करेंगे तो ये थ्री टाइम्स और ये सिक्स टाइम्स, तो ये आ जाएगा आपका x बराबर एटीन। तो जो आपका Q था उसने अपना पैसा सत्रह महीने के लिए लगाया, ठीक है। तो उसी कंसेप्ट पे, जो कंसेप्ट मैंने आपको पहले बताया उससे ही मिलता जुलता ये एक और सवाल है, ठीक है। चलते हैं आगे फर्दर नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ठीक है, अब इसमें क्या कह रहा है आपसे, इसमें कह रहा है कि Mohit and Anshu invested some money in a business in a ratio eight is to five. क्या कह रहा है कि कोई मोहित है, ठीक है, और एक अंशु है, ठीक है, इन्होंने किसी बिजनेस में एट इज टू फिफ्टीन में पैसा लगा दिया, ठीक है। फिर क्या कह रहा है कि after nine months Mohit withdraw withdraws his capital. तो मोहित ने जो पैसा लगाया वो खाली कितने टाइम के लिए लगाया, नौ महीने के लिए, ठीक है। तो और उनको प्रॉफिट कितने कितने रेशियो में मिल रहा है आपका, वो मिल रहा है आपको फोर इज टू फाइव, ठीक है। तो पूछा है then for how many month Anshu invest in the business. तो ये पूछ रहा है कि ये एक्स किस तरीके क्या होगा, ठीक है। इस तरीके का हमने सेम पिछले वाला क्वेश्चन भी करा है। तो आप ये समझिए कि जब ये क्वेश्चन इतना रिपीट हो रहा है तो SSC भी इसको इतना ही फ्रिक्वेंटली रिपीट करता है, ठीक है। तो आपको इस टाइप के क्वेश्चंस को करना आना चाहिए, ठीक है। तो जब आप इस रेशो को सॉल्व करेंगे ये क्या आएगा, एट नाइन जा सेवेंटी टू अपॉन फिफ्टीन एक्स बराबर फोर बाय फाइव, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे ये थ्री टाइम्स जाएगा और ये एटीन, तो एक्स आ जाएगा आपका सिक्स मंथ्स, ठीक है। कितना आ जाएगा आपका सिक्स मंथ्स, ठीक है, क्लियर है। तो आपको partnership में चार पांच टाइप के ही सवाल हैं, आपको वे ही घूम घूम के बार बार SSC के डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में मिलते रहेंगे, भले ही आप CGL दें, CHSL दें, सीपीओ दें, जीडी दें, MTS दें, ठीक है। पैटर्न सेम है। वो क्या करता है कि आपसे खाली क्वेश्चन को कैलकुलेटिव बनाता है क्वेश्चन को, ठीक है। यहां आप देख रहे हैं कि आपको सब कुछ आराम से कैंसिल आउट हो रहा है, तो क्वेश्चन आसान है। अगर वो इसी में बड़ी बड़ी वैल्यूज रख देगा और पॉइंटों में निकलवाएगा तो यही क्वेश्चन हल्के से मॉडरेट साइड में शिफ्ट हो जाते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आप ये क्वेश्चन पढ़िए, ये क्या कह रहा है कि S T and U started a business and their capital are in the ratio. कोई एस, टी और यू है, ठीक है, इन्होंने एक बिजनेस में अपने पैसे लगाए, कितने कितने लगाए, एस ने तीन लगाए, टी ने चार लगाए और यू ने छह लगाए, ठीक है। And they receive the profit in the ratio one, two and three, ठीक है। उन्होंने ये कुछ टाइम के लिए लगाए होंगे, सपोज इसने लगाए एक्स टाइम के लिए, इसने लगाए वाई टाइम के लिए और इसने लगाए जेड टाइम के लिए, ठीक है। तो इनको कुछ प्रॉफिट भी हुआ होगा, ठीक है, वो प्रॉफिट का आपको रेशो दिया हुआ है one is to two is to three. ठीक है, अब तक आप ये तो बात समझ गए होंगे कि जो आपकी आपने अमाउंट बिजनेस में लगाया है, ठीक है, वो इनटू टाइम से ही आपका जो रेशो निकल के आएँगे वो ही आपका प्रॉफिट डिसाइड करेंगे कि आपने अपना कितना पैसा कितने टाइम के लिए बिजनेस में रोका, ठीक है, उससे ही आपका जो प्रॉफिट होगा वो डिसाइड होगा। ठीक है, अगर आप ज्यादा पैसा ज्यादा टाइम के लिए बिजनेस में रोकेंगे तो आपको ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा, अगर आप कम पैसा कम टाइम के लिए रोकेंगे तो आपको कम प्रॉफिट होगा बिजनेस में। ठीक है, तो अब हम यहां से एक्स, वाई और जेड निकाल लेंगे। ठीक है, तो आप यहां से जब इसको सॉल्व करेंगे क्या आएगा, ये आएगा थ्री एक्स फोर वाई, क्या रेशियो है इसका, वन इज टू टू। ठीक है, तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका एक्स और वाई क्या आएगा, ये आ जाएगा टू इज टू थ्री। ठीक है, तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे टी और यू के लिए, ये क्या आएगा, four y upon six Z बराबर टू इज टू थ्री। ठीक है, तो ये टू ज़ा और ये टू ज़ा, तो y अपॉन जेड कितना आ जाएगा आपका वन अपॉन वन। ठीक है, तो आप एक चीज ध्यान से देखिए कि यहाँ पे y three है और यहाँ पे y one है। ठीक है, तो हमें इन्हें इक्वल बनाना पड़ेगा। वो कैसे, हम इसमें अगर तीन की मल्टीप्लाई कर दें तो y जो है वो तीन बन जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या आएगा, x y z आपका कितना आएगा, दो। ठीक है, y तीन और z भी आपका तीन, और यही आपको रेशो निकालना है टू थ्री थ्री थ्री। ठीक है, क्लियर है। तो आपको यह पता चल गया कि जो आप अमाउंट लगा रहे हैं, ठीक है, और ये आपका टाइम पीरियड है, ठीक है, और ये आपका प्रॉफिट है। ठीक है, तो आपका अमाउंट और आपका टाइम पीरियड आपका प्रॉफिट डिसाइड करता है। ठीक है, इन्हीं तीन फैक्टर्स पे आपका पूरा partnership डिपेंड करता है। ठीक है, चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये क्वेश्चन पढ़िए आप, ये क्या कह रहा है कि A started a business with the capital of rupees eighteen hundred. ठीक है, ए ने कोई व्यापार स्टार्ट किया अट्ठारह सौ रुपए में, उसके चार महीने बाद बी ने उसको ज्वाइन कर लिया छत्तीस सौ रुपए से। ठीक है, और six month after the business started C joined with rupees twelve hundred. ठीक है, if the total profit earned at the end of the year is सत्रह सौ साठ रुपए, ठीक है, तो आपको बताना है what is the share of A.
ठीक है, ये मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस क्वेश्चन को एक बार खुद ट्राई करें। ठीक है, हम तो आपको करा ही देंगे, इससे बेहतर है कि आप एक बार इसको खुद से अपने आप ट्राई करें। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को करते हैं, आइए कैसे होगा ये। ये कह रहा है कि ए है, ठीक है, इसने कोई बिजनेस स्टार्ट करा अट्ठारह सौ रुपये से, ठीक है, उसके बाद बी ने ज्वाइन करा उसको कितने से, छत्तीस सौ रुपये से, ठीक है, उसके बाद सी ने इसको ज्वाइन करा कितने से, बारह सौ रुपये से, ठीक है, ये आपको गिवन है अमाउंट इनकी। ठीक है, उसके बाद आपको क्या गिवन है, उसके बाद गिवन है आपको कि इसने तो स्टार्ट करा और ये एंड तक रहा, तो ये तो बारह महीने के लिए रहा। ठीक है, ए ने तो बिजनेस स्टार्ट करा, बाद में बी और सी उसमें जुड़ते चले गए। ठीक है, अब देखो बी ने कब करा, चार महीने बाद। अगर मान लो ए ने, ए अगर बारह महीने के लिए कर रहा है तो बी बारह से चार कम कर रहा होगा, बारह में से चार कम कर रहा होगा तो वो केवल आठ महीने के लिए ही रहेगा। ठीक है, आप इसको ऐसे निकाल लो। ठीक है, उसके बाद जो आपका सी है वो छह महीने बाद आया, साल में छह महीने के बाद आया, तो मतलब उसने अपना पैसा खाली छह महीने के लिए ही इसमें इन्वेस्ट किया। ठीक है, तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे, इसे सिक्स से काटेंगे, ये थ्री, ये सिक्स और ये टू। ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका थर्टी सिक्स, ये आ जाएगा फोर्टी एट और ये आ जाएगा आपका ट्वेल्व। ठीक है, इसको ट्वेल्व से कैंसिल करेंगे तो ये थ्री टाइम्स, ये फोर टाइम्स और ये वन टाइम। ठीक है, तो आपको प्रॉफिट पता, इनके प्रॉफिट का रेशो पता चल गया। ठीक है, अब यहां से हम क्या निकाल सकते हैं, यहां से हम निकाल सकते हैं कि इनका प्रॉफिट में हिस्सेदारी कितनी रही। तो जब टोटल प्रॉफिट है आपका कितना, वन सेवन सिक्स जीरो, ठीक है, और उसके लिए प्रॉफिट में हिस्सेदार कितने हैं, ए बी और सी, जिनके रेशोज हैं चार, तीन, सात और एक आठ। ठीक है, उसके आठ हिस्से करने हैं आपको। ठीक है, तो जब आप इसके आठ हिस्से करेंगे तो आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह और ये दो सौ बीस। ठीक है, तो इसमें ए का हिस्सा कितना आएगा, दो सौ बीस इंटू तीन, डबल सिक्स जीरो। इसका कितना आएगा, double two zero into four, double eight zero, और इसका कितना आएगा, दो सौ बीस इंटू एक, दो सौ बीस, ठीक है। उसके बाद आपसे क्या पूछ रहा है, शेयर ऑफ ए, ए का शेयर कितना है इसमें, छह सौ साठ रुपए, ठीक है। क्लियर है, यहां तक आप बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो आप इसमें देख पा रहे हैं कि जो partnership है उसमें कुछ नहीं है, केवल आपको या तो अमाउंट दे के टाइम पीरियड निकलवा लेगा, या अमाउंट दे के और टाइम पीरियड दे के आपसे प्रॉफिट्स निकलवा लेगा, ठीक है, या फिर आपको प्रॉफिट और टाइम पीरियड दे के उनकी प्रिंसिपल जो उन्होंने लगाया है उसमें अमाउंट लगाई है उसका रेशो आपसे निकलवा सकता है, ठीक है। इन्हीं तीन चीजों में ही वो आपको घुमाता रहेगा बार बार, ठीक है। अब ये देखो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि जो कोई रोहित है, ठीक है, उसने कोई बिजनेस स्टार्ट किया, ठीक है, कोई रोहित है उसने कोई बिजनेस स्टार्ट किया कितने से, पिछहत्तर हजार रुपए से, ठीक है। उसके कुछ समय बाद सिमरन उसको ज्वाइन करती है, ठीक है, कितने रुपए के साथ, साठ हजार रुपए के साथ, ठीक है। If the profit at the end of the year is divided in the ratio three is to one, तो पूछ रहा है then after how many months did Simran join Rohit, ठीक है। तो इसमें क्या गिवन है आपको कि रोहित ने तो बिजनेस स्टार्ट ही करा है, ठीक है, तो ये तो बारह महीने के लिए ही इसमें रहा होगा, ठीक है। पर सिमरन ने कुछ टाइम बाद करा, तो सपोज उसने एक्स टाइम बाद करा, ठीक है, तो उनका रेशो कितना गिवन है आपको कि इसे तीन मिला और इसको एक हिस्सा मिला, ठीक है, प्रॉफिट का, ठीक है, जो कि चार था, चार में से तीन हिस्से रोहित को मिले और सिमरन को एक हिस्सा मिला, ठीक है। तो जो आप इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है, फिफ्टीन फाइव ज़ा और फिफ्टीन फोर ज़ा, ठीक है, तो यह आएगा सिक्सटी और ये फोर एक्स बराबर थ्री इस टू वन, ठीक है। तो यहां से आपका एक्स निकल के आएगा ये पंद्रह, ठीक है, और ये एक्स आ जाएगा आपका फाइव मंथ्स, ठीक है, पांच मंथ, ठीक है। पर ये पांच मंथ आपका आंसर नहीं है, ठीक है। वो पूछ रहा है then after how many months did Simran join, ठीक है, उसने खाली अपना पैसा पांच महीने के लिए इन्वेस्ट किया, ठीक है, क्योंकि अगर आप सपोज एग्जाम में इस क्वेश्चन को निकालते और आपका फाइव आंसर आ जाता, ठीक है, तो आपको ये लगता कि आपका आंसर गलत है, ठीक है। पर वो क्या पूछना चाह रहा है आपसे कि उसने कितने महीने बाद ज्वाइन करा, तो आपको इसे ट्वेल्व में से फाइव अगर आप माइनस करेंगे तो सात महीने, ठीक है, सात महीने बाद सिमरन ने ज्वाइन किया था रोहित को। उसने पांच महीने के लिए अपना पैसा रोहित के बिजनेस में इन्वेस्ट किया, ठीक है।
क्लियर है? चलते हैं आगे। तो आपको एग्जाम में ये छोटी-छोटी चीजें ध्यान रखनी है, ठीक है। SSC ने देखो, देखो आपसे सेम कॉन्सेप्ट पूछा, ठीक है, बट उसने इसको हल्का सा ट्विस्ट कर दिया, किसमें, लैंग्वेज में, ठीक है। तो आपको इतना पता होना चाहिए कि वो आपसे पूछ क्या रहा है। वो आपसे क्या पूछ रहा है कि आप how many months did Simran join Rohit. उसने ये नहीं पूछा कि सिमरन ने कितने दिन के लिए करा, उसने ये पूछा कि कितने दिन बाद करा, ठीक है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये क्वेश्चन पढ़िए, ये क्या कह रहा है कि ए एंड बी हैं किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं वे four is to five ratio में, ठीक है। कोई ए है कोई बी है, ये फोर इज टू फाइव के रेशियो में इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। After ten months B leaves the business, तो ये खाली दस महीने ही बिजनेस में रहता है, ठीक है। In the first year of business the made a profit of forty nine thousand rupees, तो आपको बी का शेयर बताना है, ठीक है। तो जब इसने, तो ए कितने दिन के लिए रहा होगा उसमें, बारह महीने के लिए, ठीक है। तो, तो जब आप इनका आप रेशियो निकालेंगे ये क्या आएगा, ये आएगा आपका फोर्टी एट और ये फिफ्टी, ठीक है। जब आप इसे सॉल्व करेंगे फर्दर ये आएगा आपका twenty four ratio twenty five, ठीक है। तो इस अमाउंट में आपका जो प्रॉफिट है वो डिवाइड होगा, ठीक है। तो आप देखो समझो ना, उसने क्या कहा, उसने कहा ए और बी ने किसी बिजनेस में इन्वेस्ट किया फोर इस टू फाइव में, ठीक है। तो ये तो हो गई उसकी अमाउंट, ठीक है। उसके बाद यह कह रहा है कि after ten months B leaves the business, तो बी ने दस महीने बाद काम जो उन्होंने स्टार्ट किया था उसमें से अपना पैसा विड्रॉ कर लिया, ठीक है। पर ए का पैसा तो बारह महीने के लिए ही लगेगा, लगा रहा, और बी का खाली दस महीने के लिए लगा रहा, ठीक है। तो जब उनका रेशो निकाला हमने तो क्या आया ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। आपको ये मालूम होगा कि कोई भी बिजनेस की जब बुक्स बनाई जाती हैं, जैसे बुक कीपिंग वगैरह, जो अकाउंट्स मेंटेन होते हैं वो एक साल के लिए होते हैं, ठीक है। तो उन्हें पूरे साल में फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो अब इस फोर्टी नाइन थाउजेंड में कुछ शेयर बी का भी होगा, ठीक है। तो वही हमें निकालना है, ठीक है। तो जब आप इन्हें ऐड करेंगे कितना आएगा, ये, ये आएगा आपका फोर्टी नाइन, ठीक है, ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहां से वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन की वैल्यू आ जाएगी थाउजेंड, ठीक है। और वो आपसे पूछ रहा है कि इसमें बी का शेयर क्या रहा होगा, तो आप देखो बी का शेयर क्या रहा होगा, पच्चीस इंटू वन थाउजेंड, मतलब पच्चीस हजार रुपए। ठीक है, कहाँ है पच्चीस, ये रहा। ठीक है, तो कई बार आपसे इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछ लेता है। ठीक है, चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्या कह रहा है कि A B and C invest to start a restaurant. ठीक है, the total investment was three lakh rupees. A B और सी ने कोई रेस्टोरेंट खोलना है तीन लोगों को मिलके। ठीक है, उसके लिए उनके पास कितने अमाउंट है, थ्री लाख रुपीस। ठीक है, उसके पास, इनके पास कितने रुपए हैं, तीन लाख रुपए हैं। ठीक है, तो क्या कह रहा है कि B invested rupees fifty thousand more than A और C invested twenty five thousand less than B. ठीक है, चलो देखते हैं इसमें फिर क्या करना है हमें। आप ये देखो कि अगर सपोज बी अगर एक्स अमाउंट लगा रहा है, इन्वेस्ट कर रहा है, ठीक है, तो जो आपका ए है वो कितनी कर रहा है, जो ए है वो कर रहा है आपका पचास हजार कम कर रहा है बी से, तो बी कितना कर रहा है आपका एक्स, तो एक्स ए कितना कर रहा होगा, x minus five fifty thousand rupees. ठीक है, ठीक है, वही तो बोल रहा है आपसे कि B invested fifty thousand more than A. अगर ए एक्स माइनस फिफ्टी थाउजेंड कर रहा है तो बी उससे पचास हजार ज्यादा कर रहा है, तो मतलब एक्स कर रहा है। ठीक है, उसके बाद क्या कह रहा है कि जो सी है आपका वो कितने कर रहा है, वो कर रहा है पच्चीस हजार कम बी से, तो बी से कितने कर रहा है, पच्चीस हजार कम, तो वो कर रहा होगा एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ठीक है, तो हमें यहां से ए बी और सी की जो इन्वेस्टमेंट है वो मिल जाएगी। ठीक है, ए की कितनी है एक्स माइनस फिफ्टी थाउजेंड, बी की कितनी है एक्स, सी की कितनी है एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, और आपको टोटल अमाउंट कितनी दी हुई है थ्री लाख। ठीक है, तो जब आप इसे जोड़ेंगे कितना आएगा थ्री एक्स और ये माइनस सेवेंटी फाइव थाउजेंड और ये बराबर है आपका थ्री लाख के। ठीक है, तो यहां से थ्री लाख कितना, थ्री एक्स कितना आ जाएगा थ्री लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड के। ठीक है, तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका एक्स कितना आएगा वन ज़ा टू ज़ा फाइव ज़ा एक लाख पच्चीस हजार। ठीक है, यह आएगा आपका एक लाख पच्चीस हजार। तो बी की अमाउंट कितनी हो गई आपकी एक लाख पच्चीस हजार। ठीक है, ए की कितनी हो जाएगी आपकी इसमें से पचास हजार कम, मतलब पिछहत्तर हजार। ठीक है, और सी की कितनी हो जाएगी आपकी एक लाख, ठीक है, ए की सी की हो जाएगी आपकी एक लाख रुपए, ठीक है। तो वो पूछ रहा है कि अब जो उनको प्रॉफिट हुआ पूरे साल में वो हुआ आपका चौदह हजार रुपए का, ठीक है। ये मैं रब कर देता हूं, ठीक है। आप ये देखो कि ए का कितना है आपका सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है, बी का कितना है आपका एक लाख पच्चीस हजार, ठीक है, सी का कितना है आपका एक लाख, ठीक है। आप तीन तीन जीरो यहां से हटाओ, ठीक है, इसे ट्वेंटी फाइव से करोगे ये थ्री, इसे ट्वेंटी फाइव से करोगे ये फाइव, इसे ट्वेंटी फाइव से करोगे फोर, तो आपके पास ए बी और सी का रेशो आ गया, ठीक है। तो आप जब देखोगे कितने का निकालना है आपको, चार तीन सात और पांच बारह, ठीक है, चौदह हजार अपॉन बारह, ठीक है। आपको निकालना किसका है, सी का, सी का कितना है चार, ठीक है। ये चौदह हजार चार सौ है, इसको आप चौदह हजार चार सौ रीड करें, ठीक है। इसमें प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई, ठीक है, तो ये चौदह हजार चार सौ है, ठीक है। जब आप इसे थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये फोर से डिवाइड करेंगे तो थ्री, ठीक है, और जब इसे करेंगे फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, टू ट्वेंटी फोर, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, और ये आपका अड़तालीस सौ रुपये, ठीक है। तो जो चौदह हजार आपका, चौदह हजार चार सौ का आपका प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, वो कितना है, उसमें से बी का शेयर आपका चार हजार आठ सौ रुपये का है, ठीक है। तो आप इसे चौदह हजार चार सौ पढ़ना, ठीक है, ये चौदह हजार चार सौ है, ठीक है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आप ये क्वेश्चन पढ़िए कि दो बिजनेसमैन हैं, ठीक है, कौन कौन, ए और बी, ठीक है, जिनका रेशो उन्होंने five is to five is to eight में कोई ए और बी है आपके, ठीक है, इन्होंने फाइव इज टू एट में आपका बिजनेस में इन्वेस्ट किया है, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, they decided to reinvest thirty percent of the profit they earned, ठीक है, जो उन्होंने कमाया है उसका भी तीस परसेंट वापस अपने बिजनेस में लगा देंगे, ठीक है।
और जो 70% बचेगा दे डिस्ट्रीब्यूट अमंग देमसेल्फ, ठीक है। अगर लोग 100 कमा रहे हैं वे एज अ प्रॉफिट, तो वे क्या करेंगे, उसमें से 30 तो वापस बिजनेस में लगा देंगे उसकी फर्दर प्रोग्रेस के लिए, ठीक है। और जो 70% जो पैसा बचेगा उसको वे आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे, वो ये कहना चाह रहा है, ठीक है। If A's share of the profit was 87,500, तो वो कह रहा है कि जो ए है उसको कितना, ए का जो शेयर है इसमें उसे मिले हैं 87500। तो जो ए का शेयर था बिजनेस के प्रॉफिट में वो 87,500 रुपये था, ठीक है, ठीक है, ये 87,500 है, ठीक है। तो टोटल प्रॉफिट कितना होगा आपको, टोटल प्रॉफिट कितना होगा आपको, आप ये देखो कि जब 875005 है तो टोटल प्रॉफिट कितना होगा, 13 का, ठीक है। टोटल प्रॉफिट कितना होगा आपको, 13 का, ठीक है। जब आप इसे 5 से डिवाइड करेंगे तो फिफ्टीन सेवन ज़ा एट्टी फाइव और वन सेवन फाइव जीरो, सत्रह हजार पाँच सौ इंटू तेरह, ठीक है। जब सत्रह हजार पाँच सौ वन सेवेंटी फाइव इंटू आप 13 करेंगे तो ये आएगा आपका 22,750, ठीक है। इसमें आपको एक चीज ध्यान रखनी है, वो क्या नहीं आएगा आपका 2,27,500, ठीक है। इसमें आपको ये बात ध्यान रखनी है कि ये जो आपको प्रॉफिट हुआ है ना, ये 100% प्रॉफिट नहीं है, ठीक है। ये इसमें से आपने कितना 30% री इन्वेस्ट किया हुआ है, ठीक है। तो ये आपको 70 की वैल्यू दी हुई है, ठीक है। इस क्वेश्चन में बस आपको यही ध्यान रखना था कि ये जो वैल्यू है ये 70% है प्रॉफिट का, ठीक है। प्रॉफिट 100% नहीं है ये। तो जब आप 100% प्रॉफिट निकालना है तो उसे आप 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो जब आप इसे 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या जाएगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, चौदह पाँच, तो ये आएगा आपका 3,25,000 का प्रॉफिट, ठीक है। क्लियर है? तो यहां तक हमने ये कर लिया, ठीक है। तो इसमें आपको बस यही ध्यान रखना था कि जो आपको ये प्रॉफिट निकला है ये आपका थर्टी सेवेंटी परसेंट है, ठीक है, 100% नहीं है। पर वो आपसे क्या पूछ रहा है, टोटल प्रॉफिट पूछ रहा है कि कितना था। तो आपको 100% निकालने के लिए उसे 100 से मल्टीप्लाई करना है और 70 से डिवाइड करना है, ठीक है। चलते हैं आगे।
ठीक है, एक partnership में इस टाइप का क्वेश्चन भी आ जाता है कई बार। वो क्या कहता है कि it was intended that 780 be divided among P, Q और आर। ठीक है, मैं किस रेशियो में डिवाइड करना है आपको, 1, 2 और 3 में। ठीक है, इसमें आपको जब डिवाइड करोगे आप तो कितना आएगा, 3 2 5 6। ठीक है, ठीक है, 6 से जब आप इसे डिवाइड करोगे तो 130 आ जाएगा ये। ठीक है, तो 130 पर हेड, तो ये 130 इसके साथ, 130 इसके साथ और 130 इसके साथ। तो P का शेयर कितना है 130, 2 का, Q का 260 और इसका 390। ठीक है, पर वो कह रहा है कि अगर इसको हम इसमें ना करके गलती से इसमें कर दें, ठीक है, तो कितने का डिफरेंस आ रहा है Q के शेयर में। ठीक है, अगर हम इसमें करेंगे 1/2, ठीक है, 1/3 और 1/4 में, इसे निकालने के लिए आप क्या करिए कि इसका एलसीएम लेके मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, इसका एलसीएम आएगा 12। ठीक है, जब 12 आएगा तो यहाँ क्या आएगा 6, यहाँ क्या आएगा 4, यहाँ क्या आएगा 3। ठीक है, इस 13 की वैल्यू कितनी दी मैंने आपको 780, तो 1 की वैल्यू कितनी आ गई 60। तो P की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी 360। ठीक है, Q की वैल्यू कितनी आ जाएगी 240 और R की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी 180। ठीक है, उसके बाद आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है कि how much does Q lose by the error. तो वो कितना लूज कर रहा है आपको दिख रहा है क्लियरली यहां से कि वो 20 रुपए यहां से लूज कर रहा है। ठीक है, तो ये इसके ऑप्शंस गलत है। ठीक है, इसका आंसर क्या आएगा 20। ठीक है, क्लियर है, चलते हैं आगे। ठीक है, इसके साथ हमने अपना partnership का लेक्चर खत्म करते हैं। ठीक है, मैं ये मानता हूं कि मैंने लगभग लगभग आपको पूरे सब कुछ टाइप के कराने की कोशिश करी है। ठीक है, अगर हमारी इस वीडियो पर आप अच्छे खासे लाइक्स लेके आएंगे तो हम आपके लिए इसका एक और सेशन लेके आएंगे बहुत जल्द। ठीक है, इसके लिए आप हमारे चैनल Exam One को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.